हेलो दोस्तों, खंडवा इंदौर road पर स्थित मोरटक्का ब्रिज के मरम्मत का काम जो है वो पूरा कर लिया गया है। आपको पता है दोस्तों कि पिछले मंथ जो है भारी बारिश के कारण नर्मदा नदी में बाढ़ आ गई थी और जिसके कारण खंडवा इंदौर road पर स्थित मोरटक्का ब्रिज जो है दोस्तों उसको बहुत नुकसान हुआ था और उस पर डामर और रेलिंग उखड़ गई थी। तो उसलिए दोस्तों उसकी मरम्मत का काम किया जा रहा था और लगभग एक महीने के बाद जो है दोस्तों यह ब्रिज पर डामरीकरण का काम पूरा कर लिया गया है। और जो आपका दोस्तों रेलिंग के काम है उसका पेंट करने का काम बचा हुआ है और आज बड़े अधिकारियों के द्वारा पूरा चेक किया जाएगा और उसके बाद आज या कल दोस्तों ट्रैफिक को खोल दिया जाएगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि अभी छोटे मोटे वाहन जो हैं मोरटक्का में जो नहर वाली ब्रिज है उस पे से घूम के निकल रहे हैं। जैसा कि आप मेरे मोबाइल स्क्रीन में देख सकते हैं, यह नर्मदा नदी पे स्थित नहर वाली ब्रिज थी। और सामने जो आप देख पा रहे हैं दोस्तों, सामने जो ब्रिज है जिससे रेगुलर जो है नियमित रूप से आवागमन होता है इंदौर और खंडवा के बीच में। और जो ट्रक है दोस्तों उसको अभी देसगांव से होते हुए खरगोन तरफ से होते हुए निकाला जा रहा है। और साथ ही साथ बसों को जो है दोस्तों वो नहर तक, खंडवा से जो मोरटक्का नहर है वहाँ तक और इंदौर से बड़वा तक चलाई जा रही है। और छोटे मोटे कार जो हो गए दोस्तों उसको अभी इस नहर वाले ब्रिज से निकाला जा रहा है, जैसा कि आप अपने मोबाइल स्क्रीन में देख रहे हैं, क्योंकि यह जो ब्रिज है दोस्तों यह नहर के लिए बनाया गया था। आप देख सकते हैं दोस्तों अपने मोबाइल स्क्रीन में कि कुछ इस तरह की, की भयावह स्थिति हो गई थी। और जो बाढ़ के पानी है वो नर्मदा नदी का जो ब्रिज है खंडवा इंदौर road पर उसको डुबो गया था, जिसके कारण उस ब्रिज को बहुत नुकसान हो गया था। और आज बड़े अधिकारी जो है दोस्तों उस ब्रिज को चेक करेंगे, क्योंकि डामरीकरण का काम पूरा हो चुका है और सब कुछ अगर सही रहा तो इस ब्रिज पर आवागमन फिर से आज लगभग एक महीने बाद खो-, खोल दिया जाएगा। आज या कल जो है दोस्तों इस ब्रिज पर आवागमन जो है खोल खुलने की उम्मीद है। और जिसके बाद जो है दोस्तों आपको नहर वाली जो ब्रिज है उससे जाना नहीं पड़ेगी। आप अपने मोबाइल स्क्रीन में देख पा रहे होंगे दोस्तों कि यह जो है नहर वाली ब्रिज है और सामने जो है दोस्तों दूसरी तरफ जो ब्रिज दिख रहे हैं वही वाले ब्रिज जो है दोस्तों रेगुलर जिससे आवागमन होता है। तो दोस्तों अगर यह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा दोस्तों के साथ। मिलते हैं नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।